नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में Preposition से रिलेटेड Practice Set लिया है। इस Practice Set में थर्टी क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोज़ की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे जो है मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा, तो उसमें आपको सभी वीडियोज़ की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। तो पीडीएफ के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। और लास्ट में आप लोगों ने थर्टी में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहला जो क्वेश्चन है, he dealt very politely blank me. तो पहले आप लोग सोच लीजिए इसमें क्या होगा और आप लोगों को स्कोर जरूर बताना है कि आप लोगों ने थर्टी वन में से कितना स्कोर किया है। तो इसका जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा क्वेश्चन नंबर वन का, ये हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका करेक्ट हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ हमेशा याद रखना है, जो डील होता है, डील के बाद दो Preposition आती हैं, तो दोनों Preposition को आपको याद रखना है। जब आगे कोई पर्सन हो तो आपको विद Preposition लगाना है। जब आगे कोई पर्सन की बात हो तो आपको जो है हमेशा जो है डील के बाद विद Preposition लगाना है। अगर बात किया डील के बाद इन Preposition कब आता है, तो डील के बाद जो इन Preposition आएगा, जब आगे कोई सामान की डील होती है तो आपको हमेशा जो है ये डील के बाद इन Preposition लगाना है। तो दो Preposition आती हैं डील के बाद, ये आपको याद रखना है। डील के बाद जो है विद Preposition आता है जब आगे कोई पर्सन हो, और डील के बाद इन Preposition कब आता है, जब आगे कोई सामान की डील की जाए, तो आप ये दोनों Preposition याद रखें। और डील के बाद जब इन Preposition आएगा तो आगे जो है व्यापार करना इसका मतलब हो जाएगा, और जब डील के बाद विद आएगा तो इसका मतलब होता है बर्ताव करना। तो इसका मतलब जो सेंटेंस का हो जाएगा ये हो जाएगा वह मुझसे विनम्रता से पेश आया, तो ये आप याद रखें। तो दोनों Preposition मैंने आपको बता दिए हैं। तो ये डील का जो है सेकंड फॉर्म है डील्ड, तो ये आप याद रखें। तो इसका जो है क्वेश्चन नंबर वन का जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number two, he complied blank my request. तो इसका जो राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन ए, जो है इसका विद करेक्ट हो जाएगा। विद क्यों करेक्ट होगा, ये एक फिक्स Preposition है, आप ये याद रखें। कंपाइल्ड के बाद जो है विद आता है हमेशा, आपको ये याद रखना है। इसका मतलब हो जाएगा उसने मेरे अनुरोध को अनुपालन किया, आप ये याद रखें। तो कंपाइल्ड के बाद जो है हमेशा जो है विद आता है, आप ये याद रखें। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें।
अगला जो क्वेश्चन है question number third, a crime charged blank a man. तो यहाँ पे जो है किसी के विरुद्ध जो है, किसी के विरुद्ध खिलाफ या अपराध, कोई अपराध का आरोप लगाना तो अगेंस्ट होता है हमेशा। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। मतलब एक आदमी के खिलाफ अपराध का आरोप लगाया गया जब किसी के खिलाफ, तो इसमें हमेशा अगेंस्ट आपको यूज करना है। तो ऑप्शन जो है इसका बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें है सक्सेस कंसिस्ट ब्लैंक इंडस्ट्री। तो जो कंसिस्ट लिखा है, कंसिस्ट के बाद जो है दो Preposition आते हैं। जब कंसिस्ट के बाद इन Preposition आता है तो आगे कोई कुछ भी हो सकता है, समथिंग, जैसे इसमें इंडस्ट्री दिया है तो कुछ भी हो सकता है। अगर जो है कंसिस्ट के बाद आगे कोई मेंबर की बात हो, अगर कोई मेंबर्स की बात हो तो कंसिस्ट के बाद जो है ऑफ Preposition आपको लगाना है। जब आगे कोई मेंबर्स की बात हो तो आप ये याद रखें, जब आगे मेंबर्स की बात होती है तो आपको जो है कंसिस्ट के बाद जो है ऑफ Preposition लगाना है। अगर आगे किसी चीज़ के बारे में बात हो, जैसे कोई भी चीज़, जैसे यहाँ इंडस्ट्री की बात हुई है तो यहाँ पे जो है इन Preposition आया है। दो Preposition आती हैं कंसिस्ट के बाद, तो दोनों Preposition मैंने आपको बता दी हैं। जब ऑफ आएगा कंसिस्ट के बाद तो आगे जो है मेंबर्स की बात हुई होगी, और जब इन Preposition आएगा तो किसी वस्तु या किसी चीज़ के बारे में बात होगी। तो दोनों Preposition आप याद रखें। तो इसका जो है ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, तो आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव जो है ये है president Saddam Hussein has been familiar blank a gun all his life. तो इसमें जो है जो है फेमिलियर के बाद जो है Preposition क्या आता है, तो फेमिलियर के बाद जो है विद Preposition आता है। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा, फेमिलियर विद यहाँ करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा राष्ट्रपति सद्दाम हुसैन अपने पूरे जीवन में एक बंदूक से परिचित रहे हैं, तो इसका मतलब हो जाएगा। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा, फेमिलियर विद होता है हमेशा, आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है she was removed blank the office of the director. तो इसमें जो है रिमूव्ड के बाद जो है फ्रॉम हो जाएगा, रिमूव्ड फ्रॉम मतलब उन्हें निर्देशक के पद से हटा दिया गया है, तो किसी चीज से, तो रिमूव्ड फ्रॉम हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट। तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा, उन्हें निर्देशक के पद से हटा दिया गया है। ये फिक्स Preposition है, आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो सेवन है, she shuddered blank the dreadful sight. तो इसमें जो है शडर्ड के बाद जो है एट Preposition आता है, ये फिक्स Preposition है, आप ये याद रखें। तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा वह भयभीत दृष्टि से चौंक गया, इसका मतलब हो जाएगा, आप ये याद रखें। शडर्ड के बाद जो है, शडर्ड के बाद जो है एट Preposition आता है, तो आप ये याद रखें।
अगला जो क्वेश्चन है question number eight, she smiled blank my mistakes. तो यहाँ पे जो है स्माइल के बाद भी एट Preposition आता है, तो इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। She smiled at my mistakes, तो इसमें जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एट ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा वह मेरी गलतियों पर मुस्कुराई, इसका मतलब हो जाएगा। ये जो है फिक्स Preposition है, आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो नाइन है, ये है he never parted blank the silver up that he had got as a reward. तो इसमें आपको हमेशा याद रखना है जो पार्ट लिखा है, पार्ट के बाद जो है विद Preposition आता है, ये एक फिक्स Preposition है, आप ये याद रखें। तो पार्टेड लिखा है यहाँ पे, तो पार्टेड के बाद जो है ये जो है पार्ट के बाद जो है हमेशा जो है विद आता है, इसको आपको याद रखना है। तो पार्टेड विद ये जो है फिक्स Preposition है, आप ये याद रखें। इसका मतलब हो जाएगा उन्होंने कभी रजत पदक के लिए भाग नहीं लिया जो उन्हें पुरस्कार के रूप में मिला था, इसका मतलब हो जाएगा। ये फिक्स Preposition है, आप ये याद रखें। पार्ट विद होता है हमेशा, आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है question number ten, I rejoiced blank her success. तो रिजॉइस्ड लिखा है, रिजॉइस्ड, रिजॉइस्ड के बाद जो है क्या Preposition आता है, इसके बाद जो है हमेशा एट Preposition आता है। तो ऑप्शन जो है इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा मुझे उसकी सफलता पर खुशी है, इसका मतलब हो जाएगा। तो रिजॉइस्ड के बाद हमेशा जो है एट Preposition आता है, ये आपको याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो इलेवन है, क्वेश्चन नंबर जो इलेवन है ये लिखा है the dog snapped blank the thief and caught his leg. तो इसका जो है स्नैप्ड के बाद जो है एट Preposition आता है, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। स्नैप्ड के बाद भी एट Preposition आता है, इसका मतलब हो जाएगा कुत्ते ने चोर पर झपट्टा मारा और उसका पैर पकड़ लिया, इसका मतलब हो जाएगा। तो स्नैप्ड एट होता है, फिक्स Preposition है, आप ये याद रखें। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, I shall proceed blank him. तो प्रोसीड के बाद जो है कितना Preposition आते हैं, तो प्रोसीड के बाद जो है दो तीन Preposition आती हैं, तो मैं आपको बता दूं। तो प्रोसीड के बाद जो है अगेंस्ट यहाँ पे आ जाएगा, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। प्रोसीड यहाँ अगेंस्ट का मतलब हो जाएगा मैं उसके खिलाफ जो है कानूनी कार्रवाई करूंगा, इसके मतलब हो जाएगा कानूनी कार्रवाई करना, तो मतलब किसी के अगेंस्ट, किसी के खिलाफ, तो मैं उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करूंगा, इसका मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे जो अगेंस्ट इसका करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए जो है कोई बिजनेस शुरू करना, प्रोसीड, जैसे यहाँ पे लिखता हूँ मैं प्रोसीड, तो प्रोसीड के बाद जो है ये टू Preposition कब आता है, तो प्रोसीड के बाद जो है टू Preposition जब आता है जब कोई बिजनेस शुरू करना हो। अगर बात की जाए अगर प्रोसीड के बाद विद, विद Preposition कब आता है, तो प्रोसीड के बाद जो है विद Preposition कब आता है, तो ये विद Preposition जो है जब कोई बिजनेस आपने शुरू कर चुके हैं, अगर उसी बिजनेस को आपको आगे बढ़ाना है तो उसके लिए जो है विद Preposition आपको यूज़ करना है। प्रोसीड के बाद जब कोई बिजनेस आपका चल रहा है अगर उसको और बढ़ाना है आगे तो उसके लिए जो है प्रोसीड विद होता है। अगर बिजनेस शुरू करना है तो प्रोसीड के बाद टू होगा। अगर बात की जाए कोई चीज़ उत्पन्न करना है किसी चीज़ से तो प्रोसीड के बाद फ्रॉम होगा। तो आपको ये Preposition आपको याद रखना है। जब किसी चीज़ को उत्पन्न करना है किसी चीज़ से तो फ्रॉम हो जाएगा। अगर किसी बिजनेस को आगे बढ़ाना है तो ये प्रोसीड के बाद विद होगा। अगर बिजनेस शुरू करना है तो प्रोसीड के बाद जो है टू हो जाएगा। अगर अगेंस्ट की जो बात करें तो प्रोसीड के बाद अगेंस्ट कब होगा, जब किसी के खिलाफ जो है कानूनी कार्रवाई करना, तो इसका जो है अगेंस्ट हो जाएगा। आप ये Preposition प्रोसीड के बाद याद रखें। ये चार Preposition मैंने आपको बताए हैं, तो चारों आप Preposition याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो थर्टीन है, ये जो है he was overwhelmed blank sorrow. तो ओवरवेल्म्ड सोरो, तो ओवरवेल्म्ड के बाद क्या Preposition आएगा, तो इसके बाद जो आएगा ये विद Preposition आएगा। तो ऑप्शन जो है इसका जो है डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ओवरवेल्म्ड के बाद जो है ये विद Preposition आता है, ये भी एक फिक्स Preposition है, आप ये याद रखें। ओवरवेल्म्ड के बाद एक फिक्स Preposition जो है विद आता है हमेशा, इसको आपको याद रखना है। इसका मतलब हो जाएगा वह दुख से घबराया हुआ था या व्याकुल था, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number fourteen, he was involved blank a crime. तो इन्वॉल्व्ड के बाद जो है हमेशा इन Preposition आता है, ये आपको याद रखना है। इन्वॉल्व्ड के बाद हमेशा जो है इन Preposition आता है, तो जो है इसका मतलब हो जाएगा वह एक अपराध में शामिल था, इसका मतलब हो जाएगा। तो इन्वॉल्व के बाद जो है हमेशा इन Preposition आता है, ये जो है फिक्स Preposition है, आपको ये याद रखना है। अगला जो क्वेश्चन है question number fifteen, I am displeased blank you but I am not displeased blank your fun. तो इसमें आपको हमेशा याद रखना है, तो डिस्प्लीज्ड के बाद जब आगे कोई पर्सन हो, जैसे इसमें यू दिया है, तो आपको जो है विद Preposition लगाना है डिस्प्लीज्ड के बाद। और जब आगे कोई चीज़ के बारे में बात की गई हो तो डिस्प्लीज्ड के बाद जो है एट Preposition आता है। तो दोनों Preposition आपको याद रखनी है। इसका जो है डिस्प्लीज्ड के बाद जब आगे कोई पर्सन हो तो आपको विद Preposition लगाना है, जब आगे कोई चीज़ के बारे में बात की गई हो तो डिस्प्लीज्ड के बाद एट Preposition आता है, ये आप याद रखें। इसका मतलब हो जाएगा मैं आपसे अप्रसन्न हूँ लेकिन मैं आपके मजाक पर अप्रसन्न नहीं हूँ, इसका मतलब हो जाएगा। तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, are villagers voted blank the Congress candidate. तो इसमें जो है वोटेड के बाद जो है क्या वो Preposition हो जाएगा, तो ये फॉर Preposition इसका करेक्ट हो जाएगा। तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा हमारे ग्रामीणों ने कांग्रेस उम्मीदवार को वोट दिया, इसका मतलब हो जाएगा वोटेड फॉर हो जाएगा करेक्ट, इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17, the publisher introduced me blank Rajiv ji. तो इसमें जो है इंट्रोड्यूस के बाद जो है टू Preposition आता है, ये जो है फिक्स Preposition है, आपको याद रखना है। इसका मतलब हो जाएगा प्रकाशक ने मुझे राजीव जी से मिलाया, मिलवाया, इसका मतलब हो जाएगा, या राजीव जी से परिचित कराया प्रकाशक ने, इसका मतलब हो जाएगा। तो इंट्रोड्यूस के बाद जो है आपको याद रखना है टू Preposition आता है, ये भी जो है एक फिक्स Preposition है, आपको ये याद रखना है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 जो है, it is needless to lament blank the dead. तो इसमें जो है लेमेंट के बाद जो है Preposition आपको फॉर लगाना है, तो इसका जो है लेमेंट फॉर होता है, तो ऑप्शन जो है इसका सी करेक्ट हो जाएगा। लेमेंट फॉर इसका मतलब हो जाएगा मृतकों के लिए या मरे हुओं के लिए जो है शोक प्रकट करना व्यर्थ है, तो आप ये याद रखें। इसका मतलब हो जाएगा लेमेंट के बाद जो है फॉर Preposition आता है, इसका मतलब हो जाएगा मृतकों के लिए या मरे हुओं के लिए जो है शोक प्रकट करना जो है व्यर्थ है, इसका मतलब हो जाएगा, आप ये याद रखें। इसके बाद जो है फॉर Preposition आता है लेमेंट के बाद, आप ये याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19 जो है, a man is angry blank a person, he may be angry blank a thing. तो इसमें आपको एंग्री के बाद जब आगे कोई पर्सन हो तो एंग्री के बाद जो है विद Preposition आपको लगाना है, और जब एंग्री के बाद कोई चीज हो आगे तो एंग्री के बाद हमेशा जो है आपको एट Preposition लगाना है। तो दो Preposition आपको याद रखना है एंग्री के बाद। एंग्री के बाद जब विद Preposition आएगा तो आगे कोई पर्सन होगा, जब एंग्री के बाद एट Preposition आएगा तो आगे कोई थिंग होगा। तो आपको ये दोनों Preposition आपको याद रखना है। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यहाँ पे जो है विद हो जाएगा और यहाँ पे जो है एट Preposition आएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, the dead body is devoid blank sense. तो डेवॉइड के बाद जो है ऑफ Preposition आता है, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। डेवॉइड ऑफ होता है हमेशा, आपको ये याद रखना है। तो इसमें जो है मृत शरीर में, मृत शरीर से भाव जो है रहित होता है, इसका मतलब हो जाएगा, मतलब जो मृत शरीर में भाव नाम की कोई चीज नहीं होती है, तो ये आप याद रखें, इसका मतलब हो जाएगा। तो अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 21 है, इसमें जो दिया है he took the man blank hospital. तो यहाँ पे जो है टू इसका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हो जाएगा he took the man to hospital, तो मतलब वह आदमी को अस्पताल ले गया, इसका मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है टू करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो 22 है, Mister Thakur is habituated blank rising early. तो इसमें जो है हैबिचुएटेड के बाद जो है आपको टू Preposition लगाना है, ये आपको याद रखना है। तो इसमें जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब हो जाएगा श्री ठाकुर को जल्दी उठने की आदत है, तो हैबिचुएटेड टू होता है, तो इसका जो है ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23 जो है we were deprived blank our freedom. तो यहाँ पे जो है इसका मतलब हो जाएगा, तो डेप्राइव्ड के बाद जो है ऑफ Preposition आता है। तो जब किसी चीज से किसी को वंचित करना, तो डेप्राइव्ड के बाद जो है ऑफ Preposition आता है। तो इसका मतलब हो जाएगा हम अपनी स्वतंत्रता से वंचित थे, इसका मतलब हो जाएगा। तो डेप्राइव्ड के बाद जो है ऑफ Preposition आता है, ये आपको याद रखना है। तो डेप्राइव्ड, डेप्राइव्ड जो है ऑफ होता है हमेशा, आपको ये याद रखना है। तो हम अपनी स्वतंत्रता से वंचित थे, इसका मतलब हो जाएगा। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 24, all our publisher is accustomed blank hard labour. तो इसमें आपको हमेशा याद रखना है अकस्टम्ड के बाद जो है हमेशा टू Preposition आता है, ये आपको याद रखना है। अकस्टम्ड जो है टू Preposition आता है, ये आपको याद रखना है। तो हमारे जो प्रकाशक हैं, कट-, हमारे प्रकाशक कठोर श्रम, कठोर श्रम के आदि हैं, इसका मतलब हो जाएगा। तो अकस्टम जो है टू Preposition आता है, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 25, he is tired blank poverty. तो टायर्ड के बाद जो है हमेशा आपको ऑफ Preposition लगाना है, ये जो है फिक्स Preposition है, इसका मतलब हो जाएगा वह गरीबी से थक चुका है, इसका मतलब हो जाएगा। तो टायर्ड के बाद जो है ऑफ Preposition आता है, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 26, she obliged blank you blank your help. तो इसमें ऑब्लाइज्ड के बाद जो है हमेशा आपको टू Preposition लगाना है। तो she obliged to you for your help, तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। ऑब्लाइज्ड के बाद टू होता है फॉर your help, मतलब आप योर आपकी हेल्प के लिए, तो के लिए, तो फॉर इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 27, he inquired blank me blank the matter. तो इसमें जो है इंक्वायर्ड के बाद आपको ऑफ Preposition लगाना है। जब इंक्वायर के बाद जो है ऑफ Preposition आएगा तो आगे कोई पर्सन होगा, ये आप याद रखें। और यहाँ पे जो है अबाउट हो जाएगा कि मामले के बारे में, तो यहाँ पे जो है अबाउट the matter, तो ऑप्शन जो है इसका ए करेक्ट हो जाएगा। इसका मतलब हो जाएगा उसने मुझसे मामले के बारे में पूछताछ की, मामले के बारे में, तो अबाउट इसका करेक्ट हो जाएगा। तो आपको मैं इंक्वायर से रिलेटेड Preposition बता देता हूँ। तो इंक्वायर से रिलेटेड जो Preposition होते हैं ये क्या-क्या होते हैं, तो इंक्वायर के बाद जब ऑफ Preposition आएगा तो आगे कोई जो है पर्सन होगा, तो आपको ये याद रखना है। जैसे इसमें पर्सन जो है मी दिया था, तो आगे कोई पर्सन था तो मैंने यहाँ पे ऑफ लगाया था, तो यहाँ पे जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। तो आपको ये याद रखना है, इंक्वायर के बाद जब ऑफ Preposition आएगा तो आगे कोई पर्सन होगा। अगर बात की जाए इंक्वायर इनटू कब होता है, तो इंक्वायर इनटू मतलब होता है कि मामले की जांच करना, मामले की जांच करना तो इंक्वायर इनटू होता है। अगर मामले के बारे में तो यहाँ पे जो है अबाउट हो जाएगा। मामले के बारे में तो यहाँ अबाउट हो जाएगा और मामले की जांच करना तो इनटू होगा। आप ये याद रखें। अगर बात की जाए किसी के स्वास्थ्य के बारे में पूछना या किसी के क्रियाकलाप के बारे में पूछना तो इंक्वायर के बाद जो है आपको आफ्टर Preposition लगाना है। तो ये मैंने आपको चार Preposition बता दिए हैं इंक्वायर के बाद। ऑफ Preposition आपको इंक्वायर के बाद लगाना है जब आगे कोई पर्सन हो। जब किसी मामले की जांच करना हो तो इंक्वायर इनटू होता है और मामले के बारे में जांच करना तो इंक्वायर अबाउट होता है। और किसी के स्वास्थ्य के बारे में पूछना या क्रियाकलाप के बारे में पूछना तो इंक्वायर अबाउट आफ्टर होता है। तो ये चारों Preposition आपको याद रखना है। तो यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, यहाँ ऑफ हो जाएगा और यहाँ मामले के बारे में तो यहाँ पे अबाउट इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 28, he will enquire blank the matter. तो यहाँ पे जो है मामले की जांच करना है, तो यहाँ पे जो है ऑफ, यहाँ पे फॉर Preposition की जगह आप इनटू कर लीजिए, तो यहाँ पे जो है इसका इनटू करेक्ट हो जाएगा। तो he will enquire into the matter मतलब जो है वह मामले की जांच करेंगे, इसका मतलब हो जाएगा किसी मामले की जांच करना तो इंक्वायर इनटू होता है, मामले के बारे में तो अबाउट आपको लगाना है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 जो है he enquired blank the health. तो मैंने आपको बताया जब स्वास्थ्य या क्रियाकलाप के बारे में पूछना हो तो एंक्वायर के बाद आपको जो है एंक्वायर्ड के बाद आफ्टर Preposition आपको लगाना है, ये मैं आपको बता चुका हूं। तो इसका मतलब हो जाएगा उन्होंने स्वास्थ्य के बारे में पूछताछ की, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 30, he was indignant blank me. तो इंडिग्नेंट के बाद जब आगे कोई पर्सन हो तो इंडिग्नेंट के बाद हमेशा जो है आपको विद Preposition लगाना है। तो इसका मतलब हो जाएगा वह मुझसे नाराज था, इसका मतलब हो जाएगा। इंडिग्नेंट के बाद जो है विद Preposition आता है जब आगे कोई पर्सन हो, तो आपको ये याद रखना है। इसका मतलब हो जाएगा वह मुझसे नाराज था, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number 31, he was indignant blank my remark. तो मतलब मेरी, वह मेरी टिप्पणी पर नाराज थे, इसका मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है इंडिग्नेंट एट Preposition आता है, तो इसका मतलब हो जाएगा वह मेरी टिप्पणी पर नाराज थे। तो यहाँ पे जो है इंडिग्नेंट के बाद दो Preposition आते हैं, जब आगे कोई पर्सन हो तो इंडिग्नेंट के बाद जो है विद Preposition लगाना है। तो इंडिग्नेंट के बाद एट कब आता है, जब आगे किसी के बारे में या किसी की टिप्पणी के बारे में, तो यहाँ पे एट Preposition आपको लगाना है। तो दोनों Preposition आपको क्लियर हो गए होंगे। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने 31 में तो कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। तो आपको वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड से जरूर किया करें। अगर चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।